हेलो बच्चों, मैं सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से physics gyaan mukesh nayak channel पे। दो मार्क के लिए एक सवाल आ सकता है, कम समय में बताऊंगा आपको मैं। Obtain the expression for total energy of rolling body. कोई बॉडी रोल कर रही है तब यह half m square one plus k square by r square prove करो, या derive the expression for kinetic energy of rigid body rolling the horizontal surface without slipping, find the solid sphere. मतलब बॉडी का नाम भी देंगे। शायद यार आपको याद होगा, मैंने आप लोगों को ये बहुत बार बोल चुका हूं कि ये सवाल बहुत इजी लेवल पे होते हैं। कैसे होते हैं? बहुत इजी लेवल पे सवाल आते हैं भैया, ठीक है। इस सवाल में थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास देखो एक चक्का है, गाड़ी का चक्का है, ठीक है, ये जा रहा है आगे, पहले ए ऊपर था, नीचे बी था, ये रोल डाउन कर दिया इसलिए बी ऊपर नीचे ये आएगा, लेकिन जो सेंटर पे एक्सिस रहता वो वही रहता है। मतलब ये गोल घूम रहा है भैया, एंगुलर वेलोसिटी इसके पास, और ये जो बीच वाला जो है ना इसके पास लीनियर वेलोसिटी है। मतलब दो मोशंस ये डील कर रहा है इस क्वेश्चंस में। एक तो सीधा जाना, देखो बीच में एक्सिस होता है, चक्के ऐसे होते हैं, ऐसे देखा होगा, ये एक्सिस आगे स्ट्रेट जाता है, ऐसे ही जाता है, चक्का गोल घूमता है, रोटेट करता है। क्या बात समझ में आ रही है? मतलब यहां पे आपको काइनेटिक एनर्जी जो रोल कर रही है, अब ये रोलिंग कर रहा मतलब क्या पता है, याद आ रहा है रोलिंग करना, दबई पता है, दबई रोलर होता है, रोड बनाते वैसे। तो यहां पे एक तो काइनेटिक एनर्जी आप लोग कर रहे हैं ट्रांसलेशन, सीधा जाना, ये सीधा जा रहा है ट्रांसलेशन, और एक रोटेट कर रहा है, क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। बात समझ में आ रही है? दो चीजें कर रहे हैं, मतलब यहां पे मुझे काइनेटिक एनर्जी ट्रांसलेशन मोशन का फार्मूला याद होगा, हाफ एम वी स्क्वायर, और दूसरा जो है kinetic energy of rotating body, तो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। ऐसे दो फार्मूले है। ओके, पुटअप करने जा रहा हूं मैं kinetic energy of rolling motion, put up कर रहा हूं, वैल्यू पुटअप कर रहा हूं भैया, है ना। ट्रांसलेशन का फार्मूला है हाफ एम वी स्क्वायर और दूसरा जो है हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। अब कुछ चीजें पता होनी चाहिए, जैसे मैंने इसके पहले मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फार्मूला आपको बताया होगा कि वैसे रेडियस ऑफ गायरेशन का एम के स्क्वायर है, रेडियस ऑफ गायरेशन, और v is equal to r omega है, तो omega is equal to v by r. ये दो फार्मूले हम लोगों को शायद आपको पता लगा होगा कि पुट करना है इस इक्वेशन में। तो kinetic energy of rolling motion ठीक है, is equal to half M V square plus one by two, I की वैल्यू भैया एम के स्क्वायर, और इसके जो वैल्यू है V square by R square. देखो ध्यान से देखना भैया, आई होता है M K square radius of gyration के फॉर्म में, और ओमेगा है we बार, लेकिन ओमेगा का स्क्वायर इसलिए स्क्वायर किया। क्या मैं कॉमन निकाल सकता हूं? खुद को पूछिएगा, सिंपल सी बात है, बहुत ज्यादा हार्ड नहीं है। Kinetic energy of rolling body हो रही है तो हाफ एम वी स्क्वायर को कॉमन निकाल रहे हैं। देखो यहां हाफ एम वी स्क्वायर है, यहां हाफ एम है, वी भी है, वी का स्क्वायर भी है, मतलब हाफ एम वी स्क्वायर। यहां पे कुछ नहीं बचा, मतलब वन है, और यहां क्या बचा है, के स्क्वायर बचा था एक, और डिवाइड बाय आर स्क्वायर बचा था। ये हो गया मेरा kinetic energy in the term of kinetic energy of rolling motion in the term of linear velocity के फॉर्म में। अब एंगुलर वेलोसिटी निकाल सकते हैं ना, v is equal to R omega डाल सकते हैं यहाँ पे, और एक फॉर्म डालेंगे अलग फॉर्म में, ठीक है। आपके बुक्स में तो एक ही दिया गया है, लेकिन बताऊंगा मैं। देखो यहां पे ओमेगा स्क्वायर और आर स्क्वायर, देखो ना, okay, one plus K square upon R square. थोड़ा सोचिएगा, थोड़ा सोच सकते हैं आप लोग। आर को मैं अंदर डालूं तो क्या होगा, एक ही टर्म में बताना है, वन बाय टू, ओके। यहां पे यम बाकी था ना, एक यम है, यम ओमेगा स्क्वायर। बात समझ में आ रही? इस आर को अंदर डाल दूं तो मैं आर लिख सकता हूं, ओके, आर स्क्वायर क्रॉस, ये मल्टीप्लिकेशन करा बेटा, देखो यहां पे के स्क्वायर बचेगा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या मेरी बात समझ में आ रही बच्चा पार्टी आपको? कुछ नहीं, इस आर को अंदर डाल दिया, ये आर आर मर जाएगा। तो ये है ट्रांसलेशन मोशन के या लीनियर वेलोसिटी के फॉर्म में या एंगुलर वेलोसिटी के फॉर्म में। आपकी बुक्स में यहीं तक दिया है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, मुझे लगता है कि हर बच्चे को ये क्वेश्चंस का जवाब आना चाहिए। दो मार्क के लिए क्वेश्चंस आता है भैया, kinetic energy of rolling motion. बहुत सारे बच्चे यार मुझे हमेशा पूछते रहते हैं कि सर क्या mht-CET कैसे बेटा, एक तो ब्रह्मास्त्र बैच है जिसमें पी वाई क्यूज के क्वेश्चन है और सॉल्यूशन है, ओनली 99 रुपीज में ये ले सकते हो। बच्चे मुझे सीईटी के बारे में अक्सर पूछते रहते हैं, तो प्रीमियम Topper Batch और Pro बैच है। Topper Batch में बेटा हम लोग ने क्या बहुत कम फीस रखी है, ओनली 1499। इसी डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक आप लोग आ सकते हो उसमें, उस कोर्स में। इसमें लाइव लेक्चर होते हैं, एमसीक्यूज का डिस्कशन हो रहा है, पीवाई क्यूज ले रहे हैं, डीपीपी चैप्टर वाइज टेस्ट है, कंप्लीट सिलेबस लेने वाले हैं। इसके अलावा आपको मॉक टेस्ट, बहुत सारी चीज़ें हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। तो अभी से Topper Batch में जाके एनरोलमेंट करो, अभी से सीईटी की तैयारी करो ताकि आपका फ्यूचर ब्राइट हो सके। चलो बाय एंड thanks.